हेलो गाइज, वेलकम टू माई चैनल, मैं अनू, जैसा कि आप थमनिल देखर समाजी गए होंगे कि आज को मैं मेकप लुक करने वाली हूँ, यह है करवाचौत मेकप लुक और यह मेकप लुक मैं स्टेप बाइ स्टेप आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी, मेकप लुक अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना, तो मेकप लुक स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मैं यूज कर रही हूँ, यह डावर का रोज वॉडर, ऐसा टोनर, और इसे मैं पूरे फेस पर अच्छे से कर लूँगी, अगर आपके पास टोनर नहीं है, तो आप गुलाब जल का भी यूज कर सकते हैं, तो नेक्स में यूज कर रही हूँ, यह गुड़ वाइप्स का रोजिप रेडियंट ग्लो फेस सीरम, सीरम को जो है, मैं पूरे फेस पर लगा लूँगी, और फिर हलके हातो पूरे फेस पर अच्छे से मसाज करूंगी, जिससे यह पूरा जो सीरम है न मेरे स्कीन पर अच्छे से भगाव हो जाये, यह जो सीरम है न यह मॉशराइजर का भी काम करे का लिए अ फेस पर, तो मैं पूरे फेस पर अच्छे backlash लगा लिया है अब मैं next यूज़ कर रही हूँ यह कलरवार का परफेक्ट मैच प्राइमर प्राइमर को मैं फिंगर से पहले थोड़ा थोड़ा लगा लिया है और उसके बाद मैं हलके हातों से पुरे फेस पर इसे स्प्रैड करूंगी प्राइमर जो है वो आपके जो पोर्स होते है ना उनको मिनिमाइज करता है और मेकप को भी लॉंग लास्टिंग बनाता है मेकप यूज़ करने से पहले प्राइमर को ज़रूर लगाना चाहिए अब मैंने हापे फेस को फाइब मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था क्योंकि स्कीन केर किया था और अम मैं यहा आइबरोस को अच्छे से से सेट कर सकते हैं यह कुछ इस तरीके से है और यह जो आइबरो पैंसिल है मुझे काफी पसंद आई मैंने इसे पर्स टाइम यूज किया है और अगर आप बिगनर्स है तो आप इसे ज़रूर पर्चेस कर सकते हैं ज्यादा महंगी भी नहीं है औ मैं यूज करूंगी यह स्विष मुट्य का कंसीलर और इससे मैं जो मेरी आइबरोस है उन्हें है रिलाइट करूंगी और कंसीलर को हैंना मैं अपनी आइलिट पे लगाऊंगी क्योंकि मुझे आइस का मेकश करना है ऐसा करने से जो आपका आइस का मेकशा है और अच्छय और ये मेकप लूग मैं करवा चौट के लिए कर रही हूँ तो इसलिए मैं अपनी जो मेरी आइवरोज है उन्हें पहले हाइलाइट कर रही हूँ और अब मैं हाप एक ब्रश ले करके जो मैंने कंसीलर लगाया है उसे अच्छे से स्प्रैट करूँगी और अब मैं यहां पर ये ब्यूटी ब्लेंडर लेकर की इसे अच्छे से ब्लैंड करूंगी ब्लैंडर से काफे अच्छे से ब्लैंड होता है वकल compact powder यूज़ कर रही हूँ और जो मैंने concealer लगाया है आइलिट पर उसे अच्छे से सेट करूँगी इस compact powder से next में यूज़ करूँगी ये हिले रोडा की eyeshadow palette और इस मैंसे मैंने ये brush से पहले light pink कलर लिया है और इसे मैं अपनी eyes की crease पर अच्छे से लगा करके blend कर रही हूँ का सबसे ज्यादा ध्यान रखिए आप जितनी अच्छी blending करेंगे उतना ही अच्छा आपका eye makeup होगा अब मैं eyeshadow palette मैं से ये red color लेकर के जो आइस का जो outer corner है वहां पर मैं इस color को लगाऊंगी और उसे अच्छे से ब्लेंड करूंगी जिसी जो color है आपस में अच्छे से mix हो जाए एंड अब मैं ये finger से shimmer color लोंगी और जो मेरी eyes का inner corner है ना inner corner से half mid तक में इस shimmer color को लगाऊंगी eyeliner के लिए हापे में inside कॉस्मेटिक का ये eyeliner यूज कर रही हूँ और ये जो eyeliner है ये भी काफी अच्छा eyeliner है अगर आप कम प्राइज में अच्छा eyeliner देख रहे हैं तो आप इसे जरूर पर्चेस कर सकते हैं और मस्कारा के लिए मैं हापे ये swiss beauty का मस्कारा यूज करूंगी और ये जो मस्कारा है ये मेरा फेवरेट मस्कारा है इसे लगाने के बाद जो मेरी natural ilss है उनको अच्छा खासा वॉल्यम बिल जाता है आप देखी सकते हो और अब मैंने हापे fake ilss को भी लगा लिया है आ लगा लिया हैढैंज बेंगेियं और इसे मैं जो मेरा फांडेशन लगा है पुरी टी टीडर कि अंगा भूंडेशन ये चरह लगा विधिन लन उप्मांडी बिवार डीजिये ऊघ्टाषय में रखें ब्रेंड करने गयेंगी फांडेशन लुषित कंविडाशन अपेडारी पॉइंट होती हैं वहाँ पर concealer को लगाई और आपको pigmentation की problem है या dark spot की problem है concealer को आप वहाँ पर जरूर लगाई है ऐसा करने से जो भी आपकी spot है pigmentation है वो light हो जाती है अब मैं यहाँ पर यह beauty blender लेकर के जहां-जहां मैंने concealer लगाया है उसे मैं यह beauty blender से ईच्छी से ब्लैंड कर लोंगी है तो यहाँ पर मैं अच्छी से जो मैंने अपने मेकप बेस क्रेट किया है उसे मैं इस पॉड़र से पार्ण कर लोगी मैं अपने नेक पर भी लगा रही हूँ और जो भी मैंने प्रोड़क्ट यूज क्या है वह नेक पर जुरू लगाया है जिसे चेहरे और नेक का कलर अलग न दिखे अब मैं यह यलो सिमर कलर ले रही हूँ और जो आइस का इनर कॉर्णर है न वहाँ पर मैं ब्रश से इस यलो कलर को लगा रही हूँ इससे है न मेरी आइस जो है न और हैलाइट होके दिखेंगी काजल की लिए अब मैं यहाँ पर यह बेटन वाइल का वाइट काजल grammarे हूँ काजल को मैं अपनी वाटर लाइन पर लगा रही हूँ और यहाँ पर मैंने ब्लेक काजल का यूज नहीं किया है क्यूंकि वाइट काजल और अच्छा लुग देता है अब मैं यहाँ पर यह मियोन की spotlight blusher palette यूज कर रही हूँ पहले मैं अपने face को contour करूँगी तो सबसे पहले मैंने palette में से यह contour powder लिया है brush से और मैं अपने cheeks पर लगा रही हूँ यहाँ पर मैं अपनी nose को भी contour करूँगी तो मैंने यहाँ पर brush से जो contour powder है वो अपनी nose पर लगाया है shape देने के लिए और अब मैं यहाँ पर यह beauty blender लेकर के जो मैंने contour powder लगाया है उसे अच्छी से set करूँगी तो यहाँ पर मैंने cheeks को और जो nose है मैंने उसे अच्छी से set किया है अब मैं यहाँ पर blusher यूज़ करूँगी तो यह मेरा dark pink color है और इससे मैं अपनी cheeks से blush करूँगी blusher करने के बाद जो face है वो थोड़ा सा अलग सा दिखता है थोड़ा सा pink किसा लुका जाता है face पर और मुझे blusher करना वैसे भी काफी पसंद है और अब मैं यहाँ पर highlighter यूज़ करूँगी यह मेरा swiss beauty का highlighter है highlighter लगाने के बाद face पर रहना एक glow सा आ जाता है signing सी और मुझे highlighter लगाना वैसे भी काफी पसंद है और मैंने highlighter को highlights वाले point पर अच्छी से लगा लिया है और अब मैं यहाँ पर यह lip liner pencil यूज़ करूँगी तो यह मेरी lip liner pencil swiss beauty की है और इससे मेरी जो lips से उनको अच्छी से shape दूँगी next में यूज़ करूँगी यह blue heaven की red matte lipstick यह जो blue heaven की lipstick है ना यह काफी अच्छी lipstick है बट इससे है ना थोड़ से ओट मेरे जो है ना dry हो जाते है बट यह जो red color है ना इस lipstick का यह मुझे काफी पसंद आता है तो lipstick को मैंने लगा लिया है अब मैं हहाँ पर makeup को set करने के लिए makeup fixer यूज़ करूँगी यह मेरा swiss beauty का makeup fixer है और अब मैं यहाँ पर यह beauty blender लेकर के जो makeup fixer लगाया ना उसे मैं अच्छी से set कर दूँगी यहाँ पर मेरा makeup look complete हो गया है और साड़ी और ज्वेली अमें wear करके आती हूँ तो यह है मेरा final makeup look I hope makeup look आप लोगों को पसंद आया होगा आप भी इस तरीकी से अपना करवाचात्वर makeup look create कर सकते हैं और प्यारी प्यारी वीडियो के लिए प्लीज मेरे चैनल को like, share and subscribe जरूर करिए comment करके जरूर बताना कि यह makeup look कैसा लगा आपको and thanks for watching